कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी को एविजन स्सी बेंक एक्जांस के यूट्यूब चैनल में और हम आपके साथ हाजी रहें जो की बेस्ट है करेंट एट फेबररी के ऊपर एट फेबररी के ऊपर जो दॉस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट कोश्चन है वह आपके कि इंडिया का साथ है उस मीटिंग में किस ने रिप्रेजेंट किया था और यह सब बहुत इंपोर्टेंट होते हैं बैंकिंग के सेक्टर में बैंकिंग कोश्चन होते हैं यह बहुत इंपोर्टेंट होते हैं यहां पर आपका वाज़ेगा प्यूस गोईल प्यूस गोईल पर य warfare करेंपनेश yorumने पर किया क्या टैज्टेंठीन मिनिस्ट्री आफ मिनिस्ट्री आपको पता रहे ऑनीन की आपको यह आदभानेजE रेलवे मिनिस्टर में पियूस गोईल ने यूनियन यूरोपीयन यूनियन इग्जेक्यूटिव वाइस प्रेसेंट एंट्रेड कमिशन वैलिट्स को साथ मिलके यह फ्राइडे को जो हुआ था इसके साथ मीटिंग हुआ अभी मीटिंग में क्या कमिट्मेंट हुआ कमिट्मेंट इस्टेबलिश्ट ऑफ डिस ड्यालग वाजें मेजर आउटकम ऑफ फिप्टींथ इंडिया यूरोपीयन इंडियर समीट जो की हेल रहा था जुलाइज 2020 में इसके उपर कमिट्मेंट रहा था और यह अभी एक फर्स्ट हाई-लेबल डालग किया जाए इसका जो साथ ही इंडिया वहां पर जाएंडिया को उसके ऊपर कंप्लेंट यहां पर डालग हुआ है चलिए नेक्स्ट कुशिन जा कर रहा है कि नेम्द सेविंग एकाउंट सेविंग लांच किया तो उसमें क्या रखा गया उसका नाम तो उसका नाम जो है वह है फेडिक्स फेड फेडरल बैक और फिर्स्ट मतलब जो फिर्स्ट टाइम करें बिजो एकटी एकाउंट के बीच में सेविंग की स्पीरिट यह पर पाएंगा ताकि वह अपना फ्रीडम अपने या फिर कैसे करें कैसे क्या होता है दूस्तों कि बेंग अपकर रहेंगा तो हमेशा आठारा साल के बच्चे उमर की कम के बच्चे साधा कर एक बेंग अगर उनको पॉकेट में नहीं 500 मिल जा था अगर उसमें से वह 100 उपीज भी क्या उनके मन में सेविंग की बाहुना दे तो कुछ ना और यह इसमें कुछ यूनिक फीचर्स रख्या गया है क्या है एक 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 अगांट होडर को प्रवाइट की जागा फट्वर्फेस कंटेक्ट लेस्ट डेविट काड वित डेली कैस्विज्ज्ट लिमित रखा गया है 2500 का एंड्पी यूएस इकॉम लिमिट जो की 10,000 का तो उनके लिए कोई भी चार्जेस यहां पर फेडरल बेंक चार्ज नहीं करेगा तो बहुत ही अच्छा इनिसीटीव है फोट इस्टेट्स बिलेव एक्टीम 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 क्या रहा है कौन सा देश बनाने जारा वर्स लार्जेस्ट विंड पावर प्लेंट यहां पर और इनेवल सर्स अफ इनर्जी आने की विंड है तो इसके उपर देखिया हम लोग जैसे इंडिया में बहुत फोकस करें सोलर के तरफ विंड के तरफ और यह विंड पावर प्लांट का एक खासियत मतलब कि एक जो डिसट्वांटिस को तुरप बिलेंगे हमेसा कोस्ट ला अब इस कुश्टन का जो इंसार है दोस्तों वह साउथ कोरिया देखे क्या है कि साउथ कोरिया के प्रेसिनेंट है मून उन्होंने साउथ को ब्रेंट को लीड करते हुए एफ्रूब कर दिया कि जो वर्ल्ड का लार्जिस्ट विंड पावर मतलब कि हावा से जो चलने हमार फाइदा क्या होता है कि आपको एंवर्मेंट फेंडली होता है और वो खतम होने का चांस नहीं होता है तो वह यह क्या करेंगा है कि सब कंट्रिस्कों कारबन फ्री हो जाना चाहिए पिर कारबन नीट्रल आजए उसमें लिए एक स्टेप भी है इस प्रोजेक्ट का बात कर जाएंगे तो 48.5 trillion won यह जो की करेंशी है वहाँ पर अगर इन बात करें डॉलर में तो 43.2 billion dollar का यह और प्रोजेक्ट है जो की लोकेटेट है सिनान में यह जो की एक प्रांथ है साउथ वेस्टन कोस्टल टाउन जो की साउथ कुरिया गया वहाँ पर लोकेटेट है आप जो की ब्रिटेन में है जिसका 1.12 gigawatt capacity है जबकि यह बन रहा है तो देखिए almost eight times या फिर seven times 8.2 gigawatt का यह पार प्रोजेक्ट बनने जा रहा है बहुत ही अच्छा तो कि हम मूव करें renewable source of energy के तरफ next question क्या किस district उत्राखड में देखिए बहुत ही एक sadful news या फिर बहुत ही दुखत समाचार कलाया कि glacier brushed हुआ है जिसको हिम संक्लन कहते हैं यह हुआ है कौन से district उत्राखंड में तो आपको पता हुआ दोस्तों यह बहुत ही trending चमोली में कल क्या हुआ कि एक बहुत ही बड़ा हिम संक्लन या फिर glacier based हुआ अब देखिए क्या हु हुआ है कि बरबादी हुआ है उस पावर प्रोजेक्ट को भी उसमें क्या हुआ कि अफ्टर पोर्शन अफ नंदा देवी ग्लेसियर जो है तपोवन इरिया में जोसीमट के पास वहां पे जुक्चमोले डिस्टिक में है वहां पे साथ फर्मरी को सुबह को यह निउस आया थौली गंगा रीवार के उपार पॉपर इस गंगा पर प्रोजेक्ट व्रस गेंगा प्लान किया क्या थे प्रोजक्त हुआ है और बहुत जानमाल का नुकसान के साथ के साथ बहुत लोग अभी वी फस्वे हैं और वहाँ पे खीव played जारी है हमारे डिफेंज के द्वार एंडियारे पह भी जारी जब ही करशनी कर भी तब भी हमने और चल रहा है तो यह बहुत यह दुखदाई समचार था हम लोगे देश के लिए किस कम्पनी ने चूज़ किया NASA और SPHERX को क्यों कि all sky survey करेगा तो यहां पर जो company चूज़ किया गया NASA द्वारा वो है आपका SpaceX NASA क्या है Space Agency है किसकी USA की जैसे हमारे पास CSRO है तो उसी तरह यहां पर NASA है Boeing आपको पता हुआ कि यह aircraft बनाती है company तो देखे नासा ने सिलेक करता है SpaceX को जो की launch करेगा Sphere X Mission क्या है Sphere X Mission तो देखे SpaceX launch करेगा Sphere X Mission Sphere X क्या है is sort of spectrophotometer for the history of the universe epoch and realization and ISS explorer बहुत बड़ा यह abbreviation spacecraft है तो इसमें कहा है कि Sky का सर्वे से सर्वे होगा सर्वे होगा अब देखे थो दीश मिशन नासा का एम है कि all sky survey परफॉर्म करेगा जो की measure करेगा नियर इंफाराइड स्पेक्ट्रा के तुरू एस प्रोक्सिमेटली 450 million galaxies जो galaxies होती है हमारे universe में तो उसको measure करेगा और साथी साथ across the universe और 100 million stars inside our Milky Way galaxy जो हमारे galaxy का नाम आपको पता है Milky Way तो उसमें जो 100 million stars उसके उपर भी सर्वे का है और यह स्मॉल एस एस्ट्रोफीडिक्स स्पेस्क्राइश जो है जिसका वेट है 329 LB यानि कि लगबख 178 kg के ऊपर है अगर बात करें launch का तो यह launch होगा Falcon 9 rocket से जो कि आप सुनते है F-16 जो पाकिसान के पास बीमान है या फिर F-35 F-22 जो बीमान है तो यह F का मतलब Falcon होता है यह company manufacture करती है तो यह rocket भीमान आती है तो Falcon 9 rocket से launch होगा June 2024 में from Space Launch Complex 4E जो की Air Force Base Station है California में USM से मैं आपको पता हूँ कि US में हाली फिला में उनके प्रिजडेंट नए पॉइंट है जो कि जो बाइडन है और बहुत ही सक्कात के बाद बहुत ही दिक्कत के बाद हो फाइनली को कि ट्रॉम्प अपना सीट छोणना नहीं चाहरा थे जैसे कि उपर हमारे वीडियो यूट सब्सक्राइब करेंगे गुगल क्लाउड जो है उसने पॉइंट के बिक्रम सिंग बेदी क्लाउड इंडिया बिजनेस पे अपको बता रहे थे कि वीडियो में आपको बताया थे तो यह वीपी बन गया है एक्टिंग रहता पॉलिटिक्स रहता उस तरह से रहता तो वहाँ पर आपको बन गया है और यह जो इंडियान आदमी है इन्हें आप बिक्रम सिंग वेदी इन्हें पॉइंट की जाए क्लाउड इंडिया बिजनेस के तौर पर मैनेजिंग डिरेक्टर अगला कोश्चिन क ज हाँ पर एक्टर अली पर जिनका और पर किस सपौर्टि Cramp बिणग करते है को और पर एक्टिंग रहता अउस तरह से रहता तो इइंसर तो हमारा ओपर टीनीस हो जाएगा त Ricky आउप इंडियां पिरेनिटली टैनिस देंगा अभी इंडिया डिएं golpe प्रिया को डेवीस कप में आठ बार रिप्रेजेंट किया था आठ बार एगेंस पाकिस्तान, मलेसिया, इरान, मेक्सिको, जपान, मोनाको यो कि 1908 से 1964 के बज़ में उन्हें खेला था डेवीस कप क्या होता है कि कंट्रीज के टेनिस प्लेयर वहां पे खेलते हैं अब और मैंडाल देखिव क्या होता है कि यसे कि टेनिस के में में ट्रूनामेंट्स होता है, उसे पोई उसके बाश्ट्रेल्या उपे सब्सक्राइब के साथ रामनाथन प्रिष्णन के साथ नरेश कुमार के साथ प्रेंजीत लाल के साथ जैदीब मुखर जी के साथ उन्होंने क्या था अक्तर जो है वह वाज गुरून बाइफ फॉर्मर ऑस्ट्रिलेंड डिविस कप कोच हरी होप मैं कि अगर कोच की बात करें रूट्स तो है यह हाली हुआ इंडिया वर्सस इंगलेंड का मैच चल रहा है वर्सस इंडिया वर्सस इंगलेंड का मैच चल रहा है उसमें जो रूट ने 2-0 पाग किया था तो वह हंड़ेट 6-0 निजह एंग्लेंट के प्लेयर है जो मैच हो रहा चैपॉप कि शिदिया में हो रहर है जो कि जो रूउट जो कि Inglund की कि प्लेर नहीं ए उन्होंने क्या किया कि ऐसा बैट मेन कि सवेट टेस्ट में क्या कि है अपना दो सोरन बनाये और पकिस्तान के फॉर्मर केप्टेन उनको भी सरपास्ट कर दिये हाइस इंडिविजियल स्कूर का जो कि अपने स्वेट टेस्ट में बनाया था उनका 184 था एंस्ट इंजिया बेंगलूरी में जो कि 2005 में बनाया थे और यह जो है यह 200 से ज्यादारन बनाया है तो यह एक बहुत ब्रब्रवाइब करें चाहिए जिनका रिसेंटली ध्यान्त हो गया वह कौन से देश से बिलों करते हैं इस तरह से भी कुछे जाते हैं तो यहां पर जो इन्सर जागा चैनाडा कैनाडा से वह बिलों करते हैं अब देखेए जो ऑसकर वीनिंग अक्टर क्रिस्टोफर प्ल जो कि 82 साल के एक्टिंग में एक्टिंग में इतने वारे थे और यह कोस्चन बहुत इंपोर्टेंट होगा आपके लिए टेंगे में किस्तने स्टेट्स ने कंप्लीट किया इस अब बिजनस में कि मिनिस्ट्रे आपके कितने रिफॉम्स को कि यहां पर अँब अब इनदिया के बीच पर इजो ट्रेड होगा तो इसमें और चार स्टेट्स एड होते हैं जो कि यह कंप्लेट करते हैं इस बूइंग बिजनेस एज इस्टिपुलेटेड वाइड डिपार्ट्मेंट ऑफ एक्ट्रमेंट एक्पेंडिचर मिनिस्ट्री ऑफइनेस के अंदर जो आता है तो फूर इस्टेट कौन से हैं तो वह हो जाएगा असा सब्सक्राइब तो इतना पैसा वह बोरो कर सकते हैं और जो टोटल इस्टेट इस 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 बीजनेस में आ रहे हैं तो आप बारा उचके और भी और बाकी स्टेट्स कौन से हैं आंदर प्रदेश करनाटका किरला मत्यप्रदेश उडिशा राजस्थान तमिलनाडू तेलंग दोश्तों कि हम एवीजन आपके लिए जो वेस्ट बेंगोल पूलिस का जो रिक्रूट्मेंट निकला है कॉंस्टेवल और एसाई का उसमें हम फ्री सेमिनार और्गनाईज कर रहे हैं वाई सब्जेक्ट एक्सपर्ट जो है जो कि और्गनाईज होगा कब आपका थर्टीं सब्सक्राइब को सनिवार के दिन दो बज़े से तो आप अभी जाएए 6289-8181-41 पर रेजिस्टर कीजिए यह जो हमारा नंबर है फिर से लिखना है 8181-41 पर रेजिस्टर कीजिए और आके सेमिनर फ्री और कोस्ट एटेंड कीजिए और आप कंप्लीट देखिए कैसे क्या एक्जाम के पैटन है कैसे पढ़ाया जाएगा सब कुछ वहां पर आपको डिसकस कर आजाएगा तो आसा करते हैं आप आएंगे चीजों को देखें समझेंगे समझेंगे कि बहुत ज़्यादा वेकेंशिज वेस्ट बेंगोल को मिन्टे नीग इडिलीज किया है 9700 प्लस वेकेंशिज आई और एक बहुत ही बड़ी वेकेंशिज नंबर वेकेंशिज है जो पढ़ रहा हैं उनके लिए बहुत इंपोर्टेंट है काइंडली सब्सक्राइब करना ना पूले इस टाइप के वीडियो जो होते हैं आपको मिस ना हो और एक चीज आपको यहां पर बता दे कि 8 बजे रोज क्वांट्स का यानि कि जिसको हम बंगला में उंको बोलते हैं उसका क्लास होता है हमारे एविजन एसी यूटूब चैनल पे एव कंप्लिटली बेंगोली में होता है बाई आमल सर द्वारा कंप्लिटली बेंगोली में यह क्लास किया जाता है तो आप जाके वहां पर भी अटेंड कर सकते हैं थैंक्यू वेरी मच्छ साइनिंग ओफ जीतुती वारी